नमस्कार दोस्तों, Story By Rakesh में आप सभी का स्वागत है और आज हम बात करेंगे Paytm के बारे में। क्या Paytm क्रैश हो गया? क्या Paytm बैन हो गया? RBI ने ऐसा क्यों कहा? इन सब चीज़ों के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले मेरी आज नींद खुलती है और आज ईमेल पे नोटिफिकेशन आता है एक इम्पॉर्टेंट अपडेट के साथ। यहाँ आप देख सकते हो, ये देखिए, तो इम्पॉर्टेंट अपडेट आता है Paytm की तरफ से। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि क्या ईमेल आया है Paytm की तरफ से। देखिए RBI ने इंस्ट्रक्ट किया है Paytm को कि आप नया डिपॉजिट या क्रेडिट ट्रांजैक्शन 29 फरवरी के बाद नहीं कर सकते। Paytm अब को अलाउ नहीं है वो डिपॉजिट अपने कस्टमर से करवा सके या कोई क्रेडिट ट्रांजैक्शन हो सके। लेकिन Paytm का कहना है कि 29 फरवरी तक आपके पास जो भी पैसे वॉलेट में डले हुए हैं वो सेफ है, तो इसमें आपको घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन उसके बाद क्या होगा we don't know. तो इसलिए अ, अ, आप अपने पैसे को जितने जल्दी निकाल के यूज कर ले या ट्रांसफर कर ले, that would be better. Okay. तो फिर मैंने कुछ न्यूज़ वगैरह सर्च किया और यूट्यूब पे जाकर सबसे पहले न्यूज़ देखा तो बहुत सारे वीडियोज आ चुके हैं यहाँ पर। और
I also wanted to.
देखिए यहाँ पर Paytm क्या बैन होगा या Paytm का क्या कोई चाइना के साथ कनेक्शन है, इन सब चीज़ों के बारे में हम छोटी-छोटी डिस्कशन करते हैं। तो देखिए बेसिकली हुआ क्या है, अगर मैंने कुछ पॉइंट्स बना रखे हैं। देखिए Paytm के पास अभी जे जो कस्टमर्स है, जो कस्टमर बेस है, वो अराउंड थर्टी करोड़, तीस करोड़ के उनके पास वॉलेट्स है, जिसमें 3 करोड़ उनके बैंक अकाउंट भी है। तो इतनी बड़ी कंपनी अचानक से क्या हुआ कि RBI को बंद करना पड़ गया। तो ये भाई अचानक से नहीं हुआ है, ये लगातार 5-6 साल से इनको नोटिस जाता गया है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं क्या ये पूरे जितने अकाउंट्स हैं यूजर्स के वो यूजलेस हो जाएंगे 29 फरवरी के बाद? तो हो सकता है यस, हो सकता है नहीं। अगर RBI के जो मैंडेट्स है उसको Paytm फॉलो करके अपना रिवर्स काउंटर बैक दे देती है सही तरीके से, तो हो सकता है कि ये चीजें चेंज हो जाए, बट फॉर now no. अब हुआ क्या कि प्रॉब्लम क्या हुई, RBI ने ऐसा क्यों कहा कि भाई Paytm ने कुछ गलत किया है? तो इसका कारण है, नॉर्मली आपको पता होगा केवाईसी के बारे में, जिसका मतलब होता है नो योर कस्टमर. अब केवाईसी जब Paytm लेती है, ठीक है, तो हमारी पूरी इंफॉर्मेशन हम Paytm को दे रहे हैं, right, Aadhaar card, PAN card. But उस इंफॉर्मेशन को क्या कोई गलत तरीके से यूज़ किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है? तो कहीं ना कहीं केवाईसी से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम आई है, जहाँ पर RBI को लगा कि Paytm सही रूप से चीज़ों को फॉलो नहीं कर रही है और इस कारण से अराउंड 5.39 5.39 करोड़ का इनको फाइन लगा चुकी है RBI. ओके, और एक बात और आके उभर के आती है दोस्तों कि Paytm का जो एक इन्वेस्टर है वो एक चाइनीज कंपनी है और India में स्लोली स्लोली चाइनीज ऐप्स को हम बैन भी कर रहे हैं, गवर्नमेंट बैन कर रही है। तो जो कंपनी का नाम है वो ए एन टी फाइनेंशियल है, जो अलीबाबा ग्रुप का एफिलिएट है। तो क्या ये कनेक्शन चाइना से रिलेटेड हो सकता है? Maybe, maybe not, but ये तो RBI बताएगी। बट उनके हिसाब से अभी Paytm को फाइन लगा दिया गया है और 29 फरवरी के बाद आपका जो ये आ, आप कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर पाओगे। तो अगर आप मैं शेयर्स की भी बात करूं तो देखिए शेयर्स का जो आ, आ, मार्केट है पूरा डाउन हो चुका है Paytm का और सीधा धड़ल्ले से ये गिर चुका है। ये अराउंड नौ सौ रुपये, नौ सौ बारह रुपये से सीधा गिर के आपका छः सौ तक आ गया और अभी फिलहाल ये चार सौ अट्ठासी हो चुका है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से आ, शेयर्स भी काफ़ी इसका डाउन गिरने वाला है अनटिल अनलेस Paytm कुछ अच्छा जवाबदेही करे और अ, जो भी RBI ने रेस्ट्रिक्शंस लगाए हैं उसके खिलाफ वो काउंटर बैक करके अपने तरफ से अ, चीज़ें सबूत पेश करे कि हम हम जेन्युइन हमने काम किया है। तो ये देखिए अ, कुछ न्यूज़ में भी चीज़ें निकल के आ रही है करंट न्यूज़ में। और डेफिनेटली अगर मैं बात करूं, Paytm rules out impact of RBI curbs on Paytm bank says. Definitely ये Paytm भी इसके खिलाफ कुछ ना कुछ अपना काउंटर बैक करेगी एंड I hope कि ये जो इंडियन कस्टमर्स का पैसा है वो सेफ रहे Paytm में। और क्योंकि देखिए Paytm हमारे दिन डेली यूज का हिस्सा बन चुका है, जहां हम जाते हैं हम Paytm ही करते हैं। तो यहाँ पर और इंडियन गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने भी कोविड के टाइम पे Paytm को काफ़ी प्रमोट भी किया था। तो मेरे हिसाब से Paytm को अभी मार्केट में रहना चाहिए और जो भी इन्होंने गलतियां की है उसको सुधारना चाहिए, RBI को फाइन देना चाहिए अगर वो जेन्युइन है, और Paytm को वापस आना चाहिए। तो आपको क्या लगता है इस वीडियो के बारे में? अपने राय को कमेंट्स में डालें। वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें। Thank you, मिलता हूं अगली वीडियो में।